एक मशूर और नायाब शायर जिसके शब्दों में वो जादू है जो उसके ना होने के बाद भी लोगों के बीच जिन्दा रहेंगे प्रसेद शायर रहत हमारे बीच नहीं रहे आज उनसे जुड़ा एक किस्सा आपको बताते हैं रहत दौरे जब नविक अक्षा में नूतल है सेकेंडरी स्कूल में पढ़ते थे तब स्कूल में एक मुशायरा हुआ रहत की रूटी शायरों की खिद्नत करने के लिए लगा दिये उस मुशायरे में जानिसार अक्थर भी आय थे चातर रहत ने उनका ओटोग्राफ लिया और पूछा कि मैं भी शेर पढ़ना चाहता हूँ इसके लिए क्या करना होगा अक्थर साहब बोले पहले कम से कम एक हजार शेर याद कर लो इससे रहत बोल पढ़े ते तो मुझे अभी याद है बच्चे का ये जवाब सुनकर अक्थर साहब ने जवाब दिया तो फिर इससे शेर को पूरा करो ये कहते हुए उन्होंने एक गजल की लाइन लिखी हमसे भागा न करो दूर और कहा कि इससे पूरा करो उसे पढ़कर रहत बोल दिये हमने चाहा है तुम्हें चाहने वालो की तरह फिर क्या था उन्होंने शेर पूरा कर दिया मतलब सपष्ट है कि अपने स्कूली जीवन से वो शायरी के दिवानी हो गए थी बरकतुला युनिवरसिटी से रहत ने उर्दू में हमें किया और भोज उनिवरसिटी से पी एचडी थोड़े समय में इन दौर में अध्यापन करने के साथ उनकी शायरी परवान चड़ेने लगी ये वह दो था जब रहत अश्वहरत की सीरियों पर अपने पैल जमाते हुए मशूर होने की तरफ बढ़ रही थे और धीरे धीरे करके रहत की मशूर होने की ललक बढ़ती गई और वो अपने शेर से लोगों के दिलों में रास करने लगे आप देख रहे हैं घमासान.com और भी नियूज अब्डेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें